नमस्कार दोस्तों, VH news देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ हेमंत। मरीजों को ऑक्सीजन सप्लाई के लिए मुंबई के एक शख्स ने अपनी लाखों की गाड़ी SUV बेच डाली। ऑक्सीजन मैन की कहानी सुनकर आपको हैरानी हो रही होगी, लेकिन यह वाकई सच है। दोस्तों, दरअसल मुंबई समेत पूरे महाराष्ट्र में एक और मरीज ऑक्सीजन की कमी से लगातार दम तोड़ रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ मुंबई के मलाड में रहने वाले shahnawaz sheikh लोगों के लिए मसीहा बन गए। ऑक्सीजन मैन के तौर पर फेमस हो चुके शेख एक फोन कॉल पर ही मरीजों तक ऑक्सीजन सप्लाई करने का काम कर रहे हैं। लोगों को दिक्कत ना हो इसलिए उन्होंने एक वार रूम भी तैयार कर लिया है। शहनवाज ने लोगों की मदद के लिए कुछ दिनों पहले अपनी 22 लाख रुपए की एसयूवी गाड़ी को बेच डाला। अपनी फोर्ड एंडेवर की बिक्री के बाद मिले पैसों से शहनवाज ने 160 ऑक्सीजन सिलेंडर खरीदकर जरूरतमंदों तक पहुंचाए हैं। शहनवाज ने बताया है कि पिछले साल लोगों की मदद के दौरान हमारे पास पैसे खत्म हो गए थे और इसलिए हमने अपनी कार को बेचने का फैसला कर लिया। शहनवाज के ऑक्सीजन मैन बनने के पीछे भी एक कहानी है और इस कहानी के बारे में बताते हुए शहनवाज कहते हैं कि पिछले साल उनके एक दोस्त की पत्नी ने ऑक्सीजन की कमी से एक ऑटो रिक्शे में ही दम तोड़ दिया था, जिसके बाद उन्होंने तय कर लिया कि वो अब मुंबई में मरीजों के लिए ऑक्सीजन सप्लाई का काम करेंगे। जहां पर सरकार इतने बड़े सिस्टम में होने के बावजूद ऑक्सीजन की कमी को दूर नहीं कर पा रही, तो दूसरी तरफ शहनवाज ने ऑक्सीजन सप्लाई का सिस्टम बना डाला है। शहनवाज ये बताते हैं कि इस बार पहले की तरह स्थितियां नहीं हैं। जनवरी में जहां पर ऑक्सीजन के लिए 50 कॉल उनके पास आया करते थे और अब वही स्थिति आज की बताते हैं, कहते हैं 500 से 600 कॉल हर दिन आ रहे हैं। आलम यह है कि अब हम सिर्फ 10 से 20% लोगों तक मदद पहुंचा पा रहे हैं। शहनवाज ने बताया है कि उनके पास वर्तमान में 200 ऑक्सीजन के ड्यूरा सिलेंडर हैं, जिसमें से 40 किराए के हैं। फोन करने वाले जरूरतमंदों को वो पहले अपने यहां बुलाते हैं, ऑक्सीजन ले जाने के लिए कहते हैं। जो सक्षम होता है वो ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाता है, जो सक्षम नहीं होता उस तक सिलेंडर पहुंचाया जाता है। शहनवाज अभी तक 4000 लोगों को मदद पहुंचा चुके हैं। दोस्तों, आपदा की इस घड़ी में शहनवाज का लोगों के जीवन को बचाने के लिए इतना बड़ा योगदान आपको क्या सीख देता है? आपकी इस पर क्या कुछ राय है? कमेंट बॉक्स में आकर जरूर बताएं। धन्यवाद।